हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज है संडे और संडे को हम सॉल्व करते हैं कोई नया पेपर। तो आज मैं CTET का पेपर लेकर आई हूँ। CTET का पेपर मैंने पहले भी सॉल्व कराया है। अगर आपसे छूट गया है और आपको स्टडी करनी है तो इसके लिए आप जाए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लेलिस्ट में लिंक अभी तो फ़िलहाल ऐड नहीं है, लेकिन जल्द ही मैं उसे वहाँ पर ऐड कर दूँगी। तो मैंने दो पेपर सॉल्व कराए हैं जो कि 2016 में हुआ था। दो पेपर फरवरी, जहाँ तक है फरवरी में हुआ था और एक और सितंबर में शायद हुआ था। तो वो पेपर मैं सॉल्व करा चुकी हूँ और आज हम 2015 का पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। तो चलिए अपनी स्टडी पे चलते हैं और मैं दो पेपर सॉल्व कराती हूँ, ये ध्यान रखिएगा। एक तो बाल विकास सेक्शन और दूसरा पर्यावरण। अभी फ़िलहाल हम दो ही पेपर यानी दो सेक्शन दो भाग लेकर ही चल रहे हैं। आगे इसको कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट पार्ट को भी हम सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए अपनी स्टडी पे चलते हैं। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। इसके अलावा फ्रेंड्स, ऑनलाइन क्लासेस मैं स्टार्ट करने वाली हूँ लाइव, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप किस टाइम को चूज़ कर रहे हैं। वैसे मेरे अकॉर्डिंग जो मैं टाइम रखने वाली हूँ वो चार से पाँच या पाँच से छः के बीच प्रोवाइड करने वाली हूँ। तो आप कमेंट करके मुझे इन दोनों टाइमों में से जो आपको प्रीफर लगता है, ठीक लगता है, उसे ज़रूर कमेंट करके बताएँ। थोड़ा समय लगेगा लेकिन कुछ टाइम में आ, में जैसे कि आ, शायद नेक्स्ट मंथ में हम लाइव क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आज जो हमने एग्ज़ाम पेपर लिया है ये लिया है फरवरी 2015 का। तो चलिए इसका पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र सेक्शन है, पहला भाग है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे के संवेगात्मक विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सर्वाधिक जो उपयुक्त है वो हो जाएगा कक्षा, कक्ष का प्रजातांत्रिक परिवेश। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपयुक्त रचनात्मक आकलन कार्य नहीं है? तो जो रचनात्मक आकलन कार्य नहीं है वो हो जाएगा विद्यार्थियों का योग्यता क्रम निर्धारित करना, ये कोई रचनात्मक कार्य नहीं है। खुले अंत वाले प्रश्न, ये एक रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आएगा। परियोजनाएं, ये भी रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आएगा और अवलोकन, ये भी एक रचनात्मक कार्य के अंतर्गत आएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, एक प्रभावशाली अध्यापिका होने के लिए महत्वपूर्ण है। तो क्या महत्वपूर्ण है एक प्रभावशाली अध्यापिका होने के लिए? प्रत्येक बच्चे से संपर्क में रहना, यानी कम्युनि-, कम्युनिकेशन जितना बना रहेगा उतना ही अच्छा रहेगा और वो शिक्षक उतना ही प्रभावशाली माना जाएगा। तो कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, एक बच्चे के अधिगम को सुगम बनाने के लिए अध्यापकों को एक अच्छे कक्षीय परिवेश का सृजन करने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार के अधिगम परिवेश का सृजन करने के लिए नीचे दिए गए कथन में से कौन सा सही नहीं है? तो जो आ, सही नहीं है यानी इनकरेक्ट है वो कौन सा हो रहा है? वो हो रहा है ऑप्शन बी, अध्यापकों के अनुसार कार्य करना। और बाकी सभी करेक्ट है, लेकिन करेक्ट आंसर भी पढ़ लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन कभी-कभी घुमाकर पूछ देता है। आ, सही नहीं है की जगह सही है का भी प्रश्न आ सकता है। तो ए कहता है बच्चों के प्रयास को स्वीकृति, फिर सी कहता है बच्चे को स्वीकार करना, डी कहता है अध्यापक का सकारात्मक रुख। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, लड़के लड़कों एवं लड़कियों के विषय में कुछ कथन नीचे दिए गए हैं। <coughs> सॉरी, आपके अनुसार इनमें से कौन सा सही है? तो जो सही है उसे ही हमें चूज करना है। तो इसमें जो करेक्ट कथन हो रहा है वो हो रहा है ऑप्शन बी, लड़कों को घर के काम में सहायता करनी चाहिए। और सी कहता है सभी लड़कों को विज्ञान तथा लड़कियों को गृह विज्ञान पढ़ाया जाना चाहिए। डी कहता है लड़कियों को घर के काम में सहायता करनी चाहिए। ये जो कथन दिए गए हैं ये पूर्वाग्रह से ग्रसित कथन है, जिसके कारण जो हमारा आंसर बनेगा, जो सही और करेक्ट कथन है वो पड़ेगा लड़कों को घर के काम करने चाहिए। और ए भी देख सकते हैं लड़कों को घर से बाहर के काम करना चाहिए। तो ऐसा जो कथन दिया हुआ है ये इसलिए दिया हुआ है जो लोग पूर्वाग्रह से ग्रसित होंगे वो जो टिक मार्क करेंगे इनमें से टिक करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, दोनों को ही बराबर समझना चाहिए। इसलिए हमारा जो आंसर बन रहा है वो बी इसमें हमारा करेक्ट होगा। लड़कों को घर के काम में सहायता करनी चाहिए, क्योंकि मोस्टली हम देखते हैं कि लड़कों को कहा जाता है घर के काम ना करने के लिए, बाहर का काम करने के लिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दोनों को ही बराबरी से पालन पोषण करना चाहिए और बराबरी से बढ़ावा देना चाहिए। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बच्चे की कॉपी में लिखने में विपरीत छवि, दर्पण छवि आदि जैसी गलतियां मिलती हैं। इस प्रकार का बच्चा लक्षण प्रदर्शित कर रहा है। तो ये कौन सा लक्षण प्रदर्शित कर रहा है? ये प्रदर्शित कर रहा है अधिगम की आसक्तता के। ऑप्शन बी हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। शिक्षार्थियों के ज्ञान अर्जन में सहायता करने के क्रम में अध्यापकों को किस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? तो अध्यापकों को कहाँ ध्यान केंद्रित करना चाहिए? वो होना चाहिए था शिक्षार्थियों को सक्रिय सहभागिता के लिए शामिल करना। ऑप्शन सी हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक के दृष्टिकोण से प्रतिभाशाली, प्रतिभाशीलता किसका संयोजन है? प्रतिभाशीलता किसका संयोजन है? तो ये संयोजन होता है ऑप्शन बी हमारा होगा उच्च प्रेरणा, उच्च वचनबद्धता और उच्च क्षमता। क्वेश्चन नंबर नाइन, एनसीएफ 2005 के अनुसार गलतियां इस कारण से महत्वपूर्ण होती हैं। तो किस कारण से गलतियां महत्वपूर्ण मानी गई हैं? ये बच्चों के विचार की अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधान को पहचानने में सहायता करती है। Question number ten, out of the box चिंतन किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है अपसारी चिंतन से। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। शिक्षण में अध्यापकों के द्वारा विद्यार्थियों का आकलन इस दृष्टिकोण को विकसित करने के लिए किया जा सकता है। तो किस दृष्टिकोण को विकसित करने के लिए किया जाता है? तो ये हो जाएगा शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार शिक्षण उपागम में परिवर्तन करना। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अधिगम अनुभव को इस प्रकार से आयोजित किया जाना चाहिए जिससे कि अधिगम को सार्थक बनाया जा सके। नीचे दिए गए अधिगम अनुभवों में से कौन सा बच्चे के लिए सार्थक अधिगम को सुगम नहीं बनाता है? तो सार्थक अनुभव को सुगम नहीं बनाता है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, विषय वस्तु की केवल याद करने के आधार पर पुनरावृत्ति। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम होता है। तो दंड देने का क्या परिणाम निकलता है? ये होता है उनके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना। और अन्य जो ऑप्शन है उसे भी हम देख लेते हैं। उन्हें कार्य करने के लिए प्रेरित करना, दंड से कभी प्रेरित नहीं किया जा सकता है। बच्चों की छवि की सुरक्षा करना, ये भी गलत होगा। उनके अंकों में सुधार करना। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन दे रहा है, बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम क्या होता है? उनके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्रारंभिक बाल्यावस्था अवधि के दौरान उन भूमिकाओं एवं व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं जो एक समूह में स्वीकार्य है? तो ये हो जाएगा माता पिता एवं भाई बहन। बाल्यावस्था के दौरान पूछ रहा है तो सबसे करीब माता पिता और भाई बहन ही होते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विद्यार्थियों को स्वच्छता के लिए प्रेरित करने हेतु उन्हें स्वच्छता समिति का सदस्य बनाना प्रतिबिंबित करता है। तो प्रतिबिंबित करता है प्रेरणा की सामाजिक सांस्कृतिक संकल्पनाएं। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। फिर है, निम्नलिखित में से कौन सा आयु समूह परिवर्तित बाल्यावस्था श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो परिवर्तित श्रेणी के अंतर्गत आता है छह से ग्यारह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। अर्व तर्क देता है कि भाषा विकास व्यक्ति की नैसर्गिक प्रवृत्ति से प्रभावित होता है, जबकि सोनाली महसूस करती है कि यह परिवेश से प्रभावित होता है। और अर्जव और सोनाली के बीच यह चर्चा किस विषय में है? तो विषय पूछ रहा है, तो ये विषय है प्रकृति तथा पालन पोषण विवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन। अध्यापिका ने ध्यान दिया कि पुष्पा अपने आप किसी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकती है, फिर भी वह एक वयस्क या साथी के मार्गदर्शन की उपस्थिति में ऐसा करती है। इस मार्गदर्शन को कहते हैं, इस मार्गदर्शन को हम कहेंगे सहारा देना, हेल्प करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापिका ने एक कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर सभाध्यक्ष लिखा। यह संकेत करता है कि अध्यापिका एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन किस लिए आवश्यक है? तो ये आवश्यक है यह समझने के लिए कि अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जाता है, दर्ज किया जाता है, वह सुधार किया जा सकता है। Question number twenty one, Lawrence Kohlberg के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को सही अर्थ में सूचित करता है? तो स्तर एक, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाजीकरण के प्रगतिशील मॉडल के संदर्भ में सही नहीं है? ध्यान दीजिएगा, इसमें सही नहीं पूछ रहा है, ऐसे क्वेश्चंस ध्यान से करिए। तो इसमें जो सही नहीं है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, बच्चे विद्यालय में बताई गई बातों को स्वीकार करते हैं चाहे उनकी सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। ऑप्शन बी ये सही नहीं है। आ, उनकी पृष्ठभूमि का बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है उनके विचारों पर। ए कहता है, इसलिए हम अदर ऑप्शन भी पढ़ ही लेते हैं एक बार, क्योंकि क्वेश्चन घुमा कर आ जाएगा तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। ए कहता है समूह कार्य में सक्रिय सहभागिता तथा सामाजिक कौशल को सीखना। फिर सी कहता है कक्षा में प्रजातंत्र के लिए स्थान होना चाहिए। डी कहता है सामाजिकरण सामाजिक नियमों का अधिग्रहण है। तो हमारा ऑप्शन इसमें बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम के में आकलन किस लिए आवश्यक होता है? तो अधिगम में आवश्यक होता है प्रेरणा के लिए, आकलन किया जाता है प्रेरणा के लिए, क्योंकि जितनी इम्प्रूवमेंट होगी हम हमें पता चलेगा हमारे में कितनी इम्प्रूवमेंट हो रही है, तो उसके अकॉर्डिंग हम और उसके प्रति मेहनत करेंगे और मेहनत करेंगे। तो आकलन बहुत ही आवश्यक है, एक तरह से फीडबैक की तरह ही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, प्रचलित योजना में नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? तो प्रचलित योजना, जो योजना चल रही है उसमें कोई नई नवीन जानकारी को जोड़ने को कहते हैं आत्म आत्मा सत्करण। प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हो रही है, आप ये देख सकते हैं, आत्मसात्करण। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं, यह सिद्धांत संबंधित है। तो यह सिद्धांत संबंधित है व्यक्तिगत भिन्नता, क्योंकि हर व्यक्ति की अपनी अलग योग्यता, प्रेरणा, गुण होता है, जिसके अकॉर्डिंग हर आदमी अलग-अलग होता है, जिसे कि कहते हैं हम व्यक्तिगत भिन्नता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, वंचित समूह के विद्यार्थियों को सामान्यतः विद्यार्थी के साथ पढ़ना चाहिए, इसका अभिप्राय है। तो इसका अभिप्राय है समावेशी शिक्षा। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा। कोई भी नाराज हो सकता है, यह आस, आसान है, परंतु एक सही व्यक्ति के ऊपर सही मात्रा में सही समय पर सही उद्देश्य के लिए तथा सही तरीके से नाराज होना आसान नहीं है। यह संबंधित है संवेगात्मक विकास से, यानी संवेग का जैसा विकास होगा उसके अकॉर्डिंग ही वो नाराज होगा। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन बन रहा है वो हो रहा है ए, संवेगात्मक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किसका एक लक्षण है? तो ये लक्षण है डिसलेक्सिया। अभी पिछला जब हमने सॉल्व किया था बाल विकास संबंधित क्वेश्चन, तो उसमें भी ये क्वेश्चन आया था। तो ध्यान रखिएगा, ओल्ड पेपर सॉल्व करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन जो है वो रिपीट होते रहते हैं। तो ओल्ड पेपर सॉल्व सबसे पहले करिए, उसके बाद उसके डिस्क्रिप्टिव वे, डिस्क्रिप्टिव जो भी स्टडी है उसमें जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? तो सामाजिक अनुभव नहीं प्रभावित करता है, जबकि भाषा, परिपक्वन और क्रियाकलाप प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, इनमें से कौन सा त्रितंत्रीय सिद्धांत में, त्रितंत्रीय सिद्धांत में व्यवहारिक बुद्धि का अभिप्राय नहीं है? तो फिर से नहीं है पूछ रहा है, तो इसका ऑप्शन बन रहा है बी, केवल अपने विषय में व्यवहारिक रूप से विचार करना। और जो सही है वो भी पढ़ लेते हैं। ए कहता है पर्यावरण का पुनर्निर्माण करना, सी कहता है इस प्रकार के पर्यावरण का चयन करना जिसमें आप सफल हो सकें, और डी कहता है पर्यावरण के साथ अनुकूलन करना। तो यहाँ पे इस सेक्शन से कुल थर्टी क्वेश्चंस आते हैं और हमने आज जो बाल विकास से संबंधित सेक्शन है थर्टी क्वेश्चंस का, उसको सॉल्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हम आगे अपनी प्लेलिस्ट में। अगर आप न्यू व्यूअर हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और इन सब जो, जो भी वीडियोस आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं इन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो टाइम टू टाइम मैं ओल्ड पेपर बहुत तरह के प्रोवाइड करती रहती हूँ। ज़्यादातर मेरा फोकस हिस्ट्री पे रहता है, तो अगर आप इतिहास के स्टूडेंट हैं तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही यूज़फुल सिद्ध होगा। तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें। यहाँ पर नेट की थोड़ी प्रॉब्लम है इसलिए आपको वीडियोस के जो आइकन है वो नहीं दिख रहे हैं।
आ, लेकिन डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल रहा मिल सके। तो थोड़ी सी नेट की प्रॉब्लम हो रही है इसलिए मैं टाइम से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। और इस वीडियो के तुरंत बाद ही मैं कोशिश करूँगी आपको पर्यावरण का इसी ईयर का जो 2015 का भी हमने सॉल्व किया है, पर्यावरण का भी मैं टॉपिक आपको प्रोवाइड कर दूँ। तो okay friends, take care and bye bye.